Mene YouTube kyun Start kiya? तीन साल होगा मुझको youtube पे, और तीन साल पहले मैंने youtube start kiya था और पिछले एक महीने से मैंने कोई अपडेट नहीं दिया youtube पे, यानी कोई वीडियो नहीं बनाया। तो मैंने YouTube kyun Start kiya था तो वही सब मैं आज बताने वाला हूँ भाई, और मुझे क्या बेनिफिट मिला और क्या हुआ youtube start करने के बाद। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। उधर चलते हैं, पीछे मैं चल रहा है। एक महीने के बाद आज मैंने अपने फ़ोन का भाई कैमरा ओपन किया है कोई वीडियो शूट करने के लिए। एक महीने से किसी तरह का कोई वीडियो शूट नहीं कर पाया, घर पे था, बहुत सारे काम थे, प्लस डेंगू मलेरिया पता नहीं क्या क्या चल रहा है, तो इस सब में टाइम कहाँ निकल गया, एक महीना पता नहीं चला। तो आज मैंने सोचा कि यार क्यों ना मैं अपनी इस सफ़र को फिर से स्टार्ट करता हूँ youtube के, जो मैंने आपसे तीन साल पहले स्टार्ट किया था। और youtube मैंने क्यों स्टार्ट किया भाई, यही मैं आपको बताना चाहूँगा। तो youtube मैंने इसलिए स्टार्ट किया था, अब से पाँच साल पहले मैं अपनी ज़िंदगी में पहली बार, मैं इंडिया से हूँ, उत्तर प्रदेश से, तो मैं अपनी ज़िंदगी में पहली बार यहाँ से इंडिया से गया सऊदी अरब काम करने के लिए, ड्राइविंग के। तो वहाँ पहुँचने के बाद भाई कुछ दिन तो ज़िंदगी ऐसी रही, मतलब सब कुछ अजीब लगा, सारी चीज़ें अजीब लगी। लेकिन मैंने वहाँ पर देखा कि जितने भी लोग वहाँ पर मतलब काम करते हैं वो इंडिया आने के बाद जो हैं बिल्कुल वो हो जाते हैं, मतलब किसी तरह का कोई काम नहीं कर पाते, उनका दिल वहीं पर लगता है। तो मैंने सऊदी अरब में गुजारे पूरे भाई दो साल छः महीने, दो साल छः महीने मैंने वहाँ पर ड्राइविंग का काम किया। और मुझे कोई ख़ास इतना मज़ा नहीं आया क्योंकि ज़िंदगी बहुत अजीब है वहाँ ड्राइवर की। बहुत सी बातें मैं नहीं बता सकता, कभी और बताऊँगा बहुत सारी बातें, वो अभी शॉर्ट में बता रहा हूँ। तो वहाँ पर ज़िंदगी बहुत अजीब होती है ड्राइवर की। और मैं था डोमेस्टिक वर्कर सऊदी अरब में भी, तो वहाँ पर मैंने ज़िंदगी देखी भाई, डोमेस्टिक वर्कर की ज़िंदगी क्या है यार, बहुत अजीब है भाई। तो इसलिए मैंने वहाँ पर दो साल छः महीने बड़ी मुश्किल से गुजारे। तो डोमेस्टिक वर्कर के लिए भाई बहुत मुश्किल होता है गल्फ़ कंट्रियों में काम करना। तो उसके बाद जब मैंने दो साल छः महीने पूरे कर लिए अपने, मैं इंडिया आ गया। इंडिया आने के बाद भाई मैं चार महीने पाँच महीने इंडिया में रहा। उसके बाद मुझे कतर का वीज़ा मिला। अब कतर का वीज़ा जब मिला, मैं भाई कतर चला गया काम करने के लिए, उसी में डोमेस्टिक वर्कर में, डोमेस्टिक वर्कर में। तो वहाँ पर पहुँचने के बाद जब मैंने भाई अपना पहले दिन ड्यूटी ज्वाइन की तो मुझको बड़ा अजीब लगा कि यार इसी इन्हीं सब चीज़ों से मैं निकल कर आया था वहाँ से, सऊदी अरब से, और फिर से मैं इसी में आ गया यार। तो मुझको बहुत अजीब लगा कि यार वही ज़िंदगी, मतलब आदमी कहीं जा नहीं सकता, आ नहीं सकता, कुछ कर नहीं सकता। तो बड़ी मुश्किलों तमाम भाई मैंने जो है अपने दो तीन महीने गुजारे। दो तीन महीने गुजारने के बाद लॉकडाउन लग गया। लॉकडाउन लगने के बाद भाई फिर मैंने बनाया YouTube चैनल, और YouTube चैनल बनाने के बाद मैंने youtube पे काम करना स्टार्ट किया। मुझसे कुछ नहीं आता था। मेरा फर्स्ट वीडियो आप देखें, ये था भाई मेरा फर्स्ट वीडियो। मैं जब कतर के अंदर था और मैंने पहली बार एक वीडियो रिकॉर्ड किया था youtube का। फिर उसके बाद भाई मैंने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी जगहों की वीडियो बनाए कतर में, जगह जगह, मतलब शॉपिंग मॉलों के या फिर यूनिवर्सिटियों के या फिर हॉस्पिटल, मतलब जहाँ भी मुझको मौका मिलता था मैं वीडियो बनाता था। अब मैं सोचता था कि यार अब मैं जैसे काम कर रहा हूँ, यहाँ पे वर्क कर रहा हूँ, पता नहीं कब मैं इंडिया चला जाऊँ, तो कोई चीज़ तो ऐसी हो बैक सपोर्ट जो मतलब हमारे लिए सही रहे। तो यही सब सोच के मैंने YouTube Start kiya था। और YouTube Start करने के बाद मेरे एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हुए थे भाई एक साल में। और पूरे होने के बाद एक हज़ार सब्सक्राइबर मैंने बहुत कुछ सीखा। उसके बाद मैंने अपना चैनल मोनेटाइज कराया, ठीक है, मोनेटाइज हो गया, बैंक अकाउंट खुलवाया इंडिया में, एन आर आई वो ज्वाइन किया, ये सब काम हो गया भाई अल्हम्दुलिल्लाह। होने के बाद चैनल हो गया सेट एकदम, सारी चीज़ें मतलब सेटअप एकदम बिल्कुल, बस वीडियो बनाओ डाल दो, ठीक है, व्यूज़ आएंगे, अर्निंग होएगी, ये सब चीज़ हो गई। तो ये सब चीज़ मैंने दो साल में की पूरे, यानी दो साल लग गए पूरे लगभग। और अर्निंग भी आनी स्टार्ट हो गई इस पे youtube चैनल पे। मेरी फ़र्स्ट अर्निंग जो आई थी तो वो आई थी इंडियन अड़तीस हज़ार रुपये, पहली मेरी पेमेंट हुई थी वो youtube पे। तो मुझे बहुत खुशी हुई थी उस दिन कि यार देखो मतलब मैंने कर दिखाया, मतलब किया अलग से, मतलब मैं यहाँ पर ड्राइविंग का काम कर रहा हूँ लेकिन उसके साथ साथ मैंने अलग से कोई काम किया तो उससे भी मैंने पैसा कमाया। चाहे मुझको डेढ़ साल लगा, और उस डेढ़ साल में मैंने बहुत कुछ सीखा भाई, कैमरे पे बोलना या फिर किसी बात को एक्सप्लेन करना, कुछ भी मतलब जितना थोड़ा बहुत भी सीखा, मतलब सीखा। लेकिन जब मैंने स्टार्ट किया था तो इतना कुछ मेरे साथ नहीं आता था भाई। तो फिर उसके बाद मैंने काम करता रहा भाई, फिर ट्रिप भी किए मैंने, बांग्लादेश गया, नेपाल गया और इंडिया में भी मतलब आसपास के ट्रिप की। लेकिन ज़्यादा जो वीडियो बनाए वो मैंने कतर में बनाया और वहीं मैंने youtube चलाना सीखा, मतलब youtube पे काम करना, बातचीत करना। फिर उसके बाद मैं जब अभी बांग्लादेश गया था तो बांग्लादेश जाने के बाद मैंने वहाँ की ट्रिप की, तो बहुत सारी बातें मुझको ऐसा लगी कि मतलब मैंने अपना देश अभी सही से नहीं देखा है, क्योंकि अगर हम वहाँ पर कोई चीज़ देख रहा है तो वो चीज़ हमारे देश में किस तरह से हो रही है। तो ये सब सारी चीज़ें मेरे सामने आई, तो मैंने सोचा कि यार मुझे अपना देश घूमना चाहिए पहले, भारत इंडिया, उसके बाद मैं किसी कंट्री के अंदर मतलब एज ए टूरिस्ट जाऊँ। तो पिछले एक महीने से भाई मैंने अपने फ़ोन में कोई ब्लॉग शूट नहीं किया था और अब मैं स्टार्ट करने वाला हूँ फिर से ब्लॉग शूट करना, ठीक है। मेरा सब कुछ सेट है भाई, ठीक है। और उसके बाद भी मैं मतलब वीडियो नहीं डाल रहा यार। मेरे पास इतने सारे दोस्त मतलब मैसेज कर रहे हैं instagram पे कि भाई क्या हुआ, आप तो वीडियो नहीं डाल रहा है, ना कोई अपडेट है ना कुछ है, भाई कहाँ हो, जिंदा हो या ना क्या, ये वो सब सारी बातें। तो भाई मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, सब कुछ अच्छा है। बस ये है कि मैं फैमिली को टाइम दे रहा था अपना थोड़ा, और मैं इंशाल्लाह अब जो है back to back video upload करना स्टार्ट करूँगा youtube चैनल पे, क्योंकि भाई मैंने यहाँ तक आने के लिए बहुत मेहनत की है और मैंने बहुत कुछ सीखा है और यही चीज़ मेरे काम में आएगी। जो मैंने प्लान किया था आपसे तीन साल पहले कि यार अगर बाई चांस मैं कतर छोड़ूंगा या कोई और कंट्री छोड़ूंगा तो मेरे पास कोई ऐसी सोर्स हो, इनकम सोर्स या फिर कुछ मैं ऐसा सीख लूँ जो मेरे काम में आए फ्यूचर में। तो मैंने भाई यही सीखा और मैं इसी पे काम करने वाला हूँ अब, ठीक है। जल्द ही आपको ब्लॉग मिलेंगे, मैं बनाने स्टार्ट कर दूँगा ब्लॉग। ये पहला ब्लॉग है भाई एक महीने के बाद। तो आप सबसे गुजारिश है भाई कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो अपने दोस्त हैं उनसे भी हमारा चैनल सब्सक्राइब कराएं। और अब ब्लॉग आएंगे, मतलब मेरे डेली तो नहीं अपलोड करूँगा क्योंकि डेली में आ, मतलब आ, वो पावर नहीं आ पाती कंटेंट में डेली ब्लॉग अपलोड करने में। तो एक दिन छोड़ के या दो दिन छोड़ के मतलब मैं अब वीडियो अपलोड करना स्टार्ट करूँगा। और मैं जब काम करता था, काम के साथ ब्लॉग भी बनाता था भाई, दोनों चीज़ों को साथ लेकर चलता था। लेकिन अब जब से काम छोड़ा है ना तो ब्लॉग भी नहीं बना रहा यार, पता नहीं। लेकिन मैं अल्हम्दुलिल्लाह फुल मोटिवेट हूँ, सब कुछ एकदम स्ट्रॉन्ग है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सब बढ़िया है अल्हम्दुलिल्लाह। बस भाई कल से स्टार्ट कर देंगे, कल से क्या अभी आज से स्टार्ट कर देंगे। अरे कर दिया स्टार्ट भाई, बना तो रहा हूँ। तो भाई thank you so much video <laughs> देखने के लिए, मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और मैच चल रहा है भाई लेदर से, पीछे ये दो टीमें खेल रही हैं आपस में, ये देखिए बॉलिंग ये। Okay bro, take care, bye. अब मुलाकात होती रहेगी।